Hello dear friend, Thakur coaching classes में आप सभी का स्वागत है। डियर फ्रेंड, आज हम vedic math का लेक्चर नंबर सिक्स अटेंड करने जा रहे हैं, जो multiplication ट्रिक से ही रिलेटेड रहेगा। डियर फ्रेंड, हम आज हम इसमें सीख के लेंगे कि किसी भी ऐसे नंबर ऑफ प्रोडक्ट जो नाइन डिजिट से कम रहने वाले और उनका आपस में multiplication किया कैसे जाता। और फ्रेंड, हमारे टॉपिक का भी एक नाम है friend, any number of product less than compare to the ninth number series digit by the multiplication him. Friend, last time का जो लेक्चर हुआ था हमारा, प्रीवियस लेक्चर जो हमने किया था, उसमें हमने देखा था ना कि जो नंबर ऑफ प्रोडक्टिविटी थी वो कंपेयर टू नाइन नंबर के साथ ही थी। मतलब कि नाइन नंबर भी हमारे सेम थे और न उसके कंपेयर में जो नंबर ऑफ प्रोडक्ट थे वो भी बराबर, दोनों भी बोथ आर इक्वल थे। और उनका आपस में multiplication किस तरह से किया जाता है ये हमने आसान वे में vedic math के पैटर्न के थ्रू सीख के समझ के लेने की कोशिश की। उसी को ही वो सीरीज को आगे बढ़ाते हुए multiplication की आज का जो पैटर्न है फ्रेंड, यहाँ पे क्या होने वाला है पता है क्या, जो हमारे नंबर ऑफ प्रोडक्टिविटी रहने वाली वो कुछ कम रहने वाली, हो सकता है वो दो डिजिट कम रहेंगी, तीन डिजिट कम रहेंगी, और उसके कंपेयर में नाइन्थ नंबर वाले जो डिजिट रहेंगे वो क्या रहेंगे, ज़्यादा रहेंगे। जब कभी भी फ्रेंड ऐसे नंबर ऑफ प्रोडक्टिविटी का हमें multiplication करना रहता है तो हमारे को कुछ है कि नहीं सिंपल से ट्रिक्स रहती है या मेथड रहता है, उसको फॉलो करके हम उसको आसानी से कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, देर ना करते हुए तो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड आप नोटिस करो, यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोडक्ट कितने हैं फ्रेंड, दो, और यहाँ पे नाइन्थ नंबर कितने फ्रेंड, तीन। देख रहे हो ना फ्रेंड, यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोडक्ट कितने तीन है और नाइन्थ नंबर कितने चार, और यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोडक्ट दो है तो नाइन्थ नंबर कितने चार है, और यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोडक्ट कितने चार है तो उसके कंपेयर में जो नाइन्थ नंबर कितने हैं पाँच है। ठीक है फ्रेंड, जब कभी भी ऐसे नंबर ऑफ प्रोडक्ट का आपस में multiplication करना रहता है फ्रेंड, तो उसके कुछ स्टेप्स रहते हैं, उसको फॉलो करते हुए करना पड़ता है। अब फ्रेंड हमारे पास पहले जितने भी नंबर ऑफ प्रोडक्ट अवेलेबल है कंपेयर टू नाइन के, उसको पहले सेलेक्ट कर लीजिए और उतने ही नाइन को सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है फ्रेंड, अब इसमें क्या करना है पता है कि हमने जो नंबर सेलेक्ट किया है ना फ्रेंड, अब इस पे क्या करिए पता है क्या, हमारा complementary rule means all for nine last for ten का रूल अप्लाई कीजिए फ्रेंड, किस पे, थर्टी एट पे, और हमारा पहले वो नंबर लिखिए। अब friend all for nine nine last for ten मतलब सबको नौ से, आखिरी वाले को दस से, कॉम्प्लीमेंट्री रूल कहता है। अब फ्रेंड मैं क्या करूंगा, दस में से आठ गए तो कितने रहेंगे फ्रेंड, दो।
नौ में से तीन गए तो कितने रहने वाले फ्रेंड? छः। ठीक है, ये हमने एज it is यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद में फ्रेंड हमारे पास एक्स्ट्रा नाइन कितने थे? एक। अब एक नाइन्थ एक्स्ट्रा था तो यहाँ पे एक नाइन एक्स्ट्रा लिख दो। उसके बाद में फ्रेंड क्या करो, ये जो थर्टी एट है उसमें एक कम करके लिखो, कितना होगा? थर्टी सेवन ये आपका फाइनल आंसर आ चुका है फ्रेंड। ठीक है, देखिए फ्रेंड हमने क्या किया, पहले हमारे पास पहले जितने नंबर अवेलेबल थे उसको सेलेक्ट किया, नाइन्थ नंबर को भी उतने ही सेलेक्ट किया। फिर हमने क्या किया, कॉम्प्लीमेंट्री रूल अप्लाई किया। कॉम्प्लीमेंट्री रूल में क्या करते हैं, all for nine last for ten, उसको वो रूल के हिसाब से हमने ये दो नंबर क्या काढ़े। फिर बाद में जितने नंबर नाइन हमारे पास एक्स्ट्रा दिया लेते उतने यहाँ पे लिखे। फिर थर्ड में क्या करें, थर्ड स्टेप में हमने थर्टी एट में एक कम करके लिखे, ये हमारा फाइनल आंसर आ चुका है फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, उसी तरह हम यही यही स्टेप्स की हेल्प से आगे के जितने भी गणित दिया ले उसके आंसर काटने की कोशिश करेंगे। अब फ्रेंड यहाँ पे नंबर कितने दिया ले, तीन, और यहाँ पे कंपेयर में डिजिट कितने, चार। तो पहले मैं क्या करूँगा, नाइन तीन नाइन नंबर को सेलेक्ट कर लूँगा। अब ये जो नंबर तीन है फ्रेंड उसको क्या करूँगा, कॉम्प्लीमेंट रूल अप्लाई करके पहले उसके नंबर लिखूंगा, all for nine last for ten, सबको नौ से आखिरी वाले को दस से। अब आठ में से दो गए तो फिर दस में से आठ गए तो फ्रेंड दो, और नौ में से तीन गए तो छः, और नौ में से चार गए तो पाँच, ये नंबर आ गए फ्रेंड। अब नाइन्थ नंबर मेरे पास कितने एक्स्ट्रा थे फ्रेंड, एक एक्स्ट्रा था, वो मैंने यहाँ पे एज it is लिख दिया फ्रेंड। उसके बाद में देखो 438 में से एक लेस करने के बाद में कितना आता है फ्रेंड, 437, वो हमारा फाइनल आंसर है फ्रेंड। ठीक है, यही हमारे डिजिट में फाइनल आंसर है फ्रेंड। उसके बाद फ्रेंड हम आते हैं नेक्स्ट नंबर पे। अब फ्रेंड यहाँ पे दो नंबर है कंपेयर टू कितने, फोर नाइन डिजिट के नंबर में। ठीक है, तो हम जितने भी हमारे नाइन नंबर से उतने पहले हम सेलेक्ट कर लेंगे नंबर। ठीक है, और इन पे क्या करूंगा मैं फ्रेंड, पहले कॉम्प्लीमेंट्री रूल अप्लाई करूंगा, all for nine last for ten. Tenth में से आठ गए तो कितने रहने वाले फ्रेंड, दो रहने वाले। उसके बाद में नाइन्थ में से सेवन गए तो कितने रहने वाले फ्रेंड, अगेन दो रहेंगे यहाँ पे। और फ्रेंड अभी यहाँ पे रिमेनिंग हमारे पास नाइन्थ नंबर एक्स्ट्रा कितने, दो है, तो मैं यहाँ पे दो नाइन नंबर जो एक्स्ट्रा है तो वो लिख दूंगा फ्रेंड। उसके बाद में सेवेंटी एट में से एक कम करके लिखूंगा, कितना आएगा आंसर, सेवेंटी सेवन। ठीक है, ये हमारा फाइनल आंसर है फ्रेंड। चाहे तो आप अपने कैलसी में या मोबाइल में जो कैलकुलेटर है उससे भी आप चेक कर सकते हैं। अब फ्रेंड ये लास्ट का प्रॉब्लम। अब देखिए फ्रेंड यहाँ पे कंपेयर में डिजिट कितने हैं, चार।
और है कि नहीं, नाइन्थ नंबर कितने हैं? पाँच। तो मैं चार नंबर नाइन्थ को पहले सेलेक्ट कर लूँगा। फिर क्या करूँगा, ये जो नंबर है इस पर क्या करूँगा, कॉम्प्लीमेंट्री रूल अप्लाई करूँगा, सबको नौ से, आखिरी वाले को दस से। अब फ्रेंड जब ना क्या बोलते हैं, टेंथ में से टू गए तो कितने रहेंगे? आठ। और देखो फ्रेंड नाइन्थ में से दो गए तो कितने रहने वाले? सेवन। और नाइन्थ में से तीन गए तो कितने रहने वाले फ्रेंड? सिक्स। और नाइन्थ में से फोर गए तो कितने रहने वाले? फाइव। ठीक है फ्रेंड, यहाँ पे हमारे नंबर का जो कॉम्प्लीमेंट्री रूल का था ये हमारा कंप्लीट हुआ। अब नाइन्थ नंबर कितने थे फ्रेंड एक्स्ट्रा? एक नंबर नाइन्थ एक्स्ट्रा था, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया फ्रेंड नाइन्थ नंबर एक एक्स्ट्रा। उसके बाद में क्या करना है फ्रेंड, अब ये four thousand three hundred and twenty two में से एक कम करके लिखने का, उसमें से एक कम करके लिख रहा हूँ तो four thousand three hundred twenty one ये हमारा फाइनल आंसर आ रहा है फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, देखिए फ्रेंड आज जो हमने multiplication की ट्रिक्स सीखी ये आपको कैसी लगी हमें कमेंट के थ्रू बताइए। और आप फ्रेंड ये जो आज हमने ट्रिक सीखी अपने माइंड से कुछ पर्सनल क्वेश्चंस बनाइए, उनको सॉल्व कीजिए और सॉल्व करने के बाद में आपके आंसर एक्यूरेसी के करीब आते हैं या नहीं चेक कीजिए। मुझे भरोसा है फ्रेंड आप जैसा ही आप गणित करोगे तो आपका कॉन्फिडेंट भी बिल्ड होएगा और हंड्रेड एंड वन परसेंट जो आप प्रॉब्लम सॉल्व करोगे आपके एक्यूरेसी के करीब करीब आएंगे। ठीक है फ्रेंड, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करें, कमेंट करना ना भूले। Bye bye, take care.